Om Namah Shivay दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है गाइस, और हाजिर हूँ आप लोगों के लिए एनर्जी अपडेट के साथ। I hope आप सभी अच्छे होंगे, सेफ होंगे अपने घर। और सबसे पहले आप सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मकर संक्रांति हिंदू फेस्टिवल्स जितने भी होते हैं हमारे सनातन धर्म में बहुत ही इम्पोर्टेंट माना जाता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मकर संक्रांति का मैं बहुत बार मैंने डिस्क्रिप्शन दिया है आपको कि यहाँ से हमारे जो सूर्य देव का राशि परिवर्तन होता है और हमारे सूर्य जो साउथ में मूव करते थे, अब उत्तरायण होने जा रहे हैं। सूर्य उत्तर दिशा की तरफ मूवमेंट होगी सूर्य देव की। एक्चुअल में सूर्य देव तो स्थिर है, हमारी अर्थ ही यहाँ पर रोल प्ले करती है ना। तो हम यहाँ पर बोला जाता है कि सूर्य उत्तरायण हो रहे हैं, उत्तर दिशा की तरफ ज़्यादा उनका एनर्जी देखने को मिलेगी अब। तो यहाँ पर इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे मेजर शिफ्ट्स एनर्जीज के देखने को मिलते हैं। बहुत ही पावरफुल शिफ्ट्स होते हैं इस मकर संक्रांति से। मैंने बहुत अपने प्रीवियस ईयर्स के चैनलिंग्स में बहुत बार बताया है आपको कि सूर्य देव का राशि परिवर्तन जब भी मकर राशि में होता है तो वो बहुत ही पावरफुल रोल प्ले करते हैं। देखिए, सन रिप्रेजेंट करता है हमारी सोल को, हमारी आत्मा को। शनिदेव रिप्रेजेंट करते हैं हमारे कर्मास को। शनिदेव के घर में जा रही है आपकी सोल, जब सैटर्न हाउस में जा रही है तो क्या हो रहा है, आपका जो एनर्जी का लेवल है डेफिनेटली यहाँ पर रिएक्टिव हो जाता है बहुत ही ज़्यादा। आप देखते हैं एनर्जी का लेवल धीरे धीरे बढ़ने लगता है। जो बहुत टाइम से आप फील करते थे ना, बहुत लो वाइब्रेशन, लो एनर्जीज, यहाँ पर एनर्जीज थोड़ी इम्प्रूव होनी स्टार्ट होंगी। यहाँ से आपको सर्दी की वजह से बहुत से लोग हेल्थ इश्यूज से गुजर रहे होते हैं। एंड क्या होता है, जैसे जैसे मकर संक्रांति का टाइम पीरियड आता है, आगे आगे जो हमारी सन की एनर्जी है हमारी अर्थ तक ज़्यादा पहुंचने लगती है, जिससे कि आपके हेल्थ इश्यूज भी रिजॉल्व होते हैं, है ना। और अगर हम बात करें हमारी ट्विन फ्लेम जर्नी पर क्या इम्पैक्ट रहेगा, देखिए आप जिस जर्नी पर है ऑब्वियसली आपके लिए सन मून बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एंड आपके कर्मास भी इम्पॉर्टेंट हैं, है ना। तो यहाँ पर इस जो मकर संक्रांति से स्पेशली जो एनर्जी मैं रिसीव कर रही हूँ करंटली पास्ट एक दो दिन से आफ्टर न्यू मून, फेमिनिन एनर्जी यहाँ पर लॉट ऑफ पर्जिंग से गुजर रही है। बहुत सी पर्जिंग फेमिनिन्स आप यहाँ पर पर्ज आउट कर रहे हैं अपने अंदर की बहुत सारी सप्रेस्ड चीज़ें, because I am receiving the energy. कुछ फेमिनाइंस बिल्कुल डिटैच हैं थ्री डी से और पूरी तरह से अकेले में, सॉलिट्यूड में, डीप इनसाइड जाने की कोशिश कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपने साथ स्पेंड कर रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि वो अपने डीप डाउन जितने भी उनके वुंड्स हैं, कुछ पास्ट लाइफ के हो सकते हैं, इस लाइफ टाइम के हो सकते हैं, पर्ज आउट कर रही हैं। पर्जिंग के थ्रू हो सकता है आपको बहुत स्ट्रेस, रोना आ रहा है बहुत ज़्यादा और हैवीनेस फील हो रही है हार्ट स्पेस में। आपके अपर चक्रास यहाँ पर मुझे ज़्यादातर हील होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपग्रेडेशन चल रहा है आपकी थर्ड आई का, आपके कॉन्शियसनेस लेवल का एक रीबर्थ यहाँ से हो रहा है। तो हो सकता है आपको न्यू बॉर्न बेबीज़ के पिक्चर्स बहुत ज़्यादा दिखाई दें, न्यू बॉर्न्स बच्चे या इसके अलावा प्रेग्नेंट लेडीज़ आपको बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। It represents growth of your consciousness. आप ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। सडनली आपको ऐसा भी लग सकता है कुछ टाइम के लिए कि शायद आप ज़ीरो पे आ गए हैं, बिल्कुल लो हो गए हैं, ख़त्म हो चुके हैं, एक बार फिर से आप गिर चुके हैं नीचे। आपको ऐसा भी कुछ पल के लिए लग सकता है। मे बी आपने ऐसी एनर्जी को फील किया हो या आप इस एनर्जी से भी गुजर रहे हैं, तो आपको घबराना नहीं है। ये क्या होता है, बार-बार आपको फिर से लो लेकर आया जाता है ताकि आप दुगनी पावर के साथ फिर से खड़े हो सकें। और इसके बाद जो आपको ब्लेसिंग्स मिलेंगी आफ्टर this purging, आप फील करेंगे कि आप डबल पावर के साथ फिर से खड़े हो गए हैं, एक फिनिक्स की तरह बिल्कुल। तो यहाँ पर मेजर ट्रांसफॉर्मेशन मैं कहूँगी हमारी जो फेमिनिन एनर्जी फील कर रही है, लॉट ऑफ पर्जिंग, बहुत सारी सप्रेस चीज़ें आपने रिलीज़ की हैं आपकी फेमिनिन साइड से, आपकी मैस्कुलिन साइड से, दोनों तरफ से। और आप देखेंगे कि आपकी सोल जितनी ज़्यादा इवॉल्व हो रही है, जितनी ज़्यादा आपकी सोल की ग्रोथ हो रही है आफ्टर this purging, आप फिर धीरे-धीरे ऑटोमेटिकली इनर बैलेंस को अपने अंदर फील कर पाएंगे। ये जो कुछ भी हो रहा है, आपका जो अंदर बैलेंस है Shivshakti का, उसको परमानेंटली बैलेंस को मेंटेन करने के लिए आपके अंदर से नेगेटिविटी को रिलीज किया जा रहा है।
तो अगर इस टाइम पर आपको बहुत सारी पर्जिंग हो रही है, अगर हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं, स्पेशली आपको हेडेक से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, माइग्रेन कुछ लोगों को हो सकती है, हेड एरिया में बहुत ज़्यादा आपको हैवीनेस फील हो सकती है, फोरहेड में पेन हो सकता है, टेंपल एरिया में आपको स्ट्रेस फील हो सकता है, जस्ट because आपकी थर्ड आई, आपकी कॉन्शियसनेस का यहाँ से रीबर्थ स्टार्ट हो रहा है। तो आप हो सकता है लॉट ऑफ पर्जिंग से गुजरें और ये बहुत पेनफुल सिचुएशन भी हो सकती है। कुछ लोगों को एनर्जी, कुछ फेमिनिन्स की मैं ऐसी भी रिसीव कर रही हूँ जो शायद अपना ट्रस्ट कहीं ना कहीं लूज़ कर रही हैं, या तो डिवाइन से या फिर अपनी इस जर्नी से। आपको ऐसा लग सकता है सडनली कि कहीं ये जर्नी है भी, या मैं वैसे ही अंधकार में घूम रही हूँ, या आप ईश्वर से क्वेश्चन कर रहे हैं, डिवाइन से क्वेश्चन कर रहे हैं कि कहीं आप का ट्रस्ट यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डगमगाता हुआ दिखाई दे रहा है फेमिनिन्स, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। डिवाइन ऑलवेज आपके साथ है। यहाँ पर ये आपका टेस्ट भी लिया जा रहा है, आपके ट्रस्ट का, आपकी पेशेंस का। जितनी ज़्यादा पेन, जितनी ज़्यादा तकलीफ़ आपको मिल रही है, उसका रीज़न ये है क्योंकि यहाँ पर आपका टेस्ट लिया जा रहा है कि आप डिवाइन पर कितना फेथ रखते हैं। तो अपना फेथ बिल्कुल स्ट्रॉन्ग रखना है बिल्कुल, और डिवाइन पर ट्रस्ट इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि कुछ भी हो जाए आपकी लाइफ में, आपको हमेशा एक्सेप्टेंस मोड में रहना है, सरेंडर मोड में रहना है। इस डिवाइन जर्नी को आपने डिवाइन को सरेंडर कर दिया है तो वो पूरा भी खुद ही कराएंगे। और अगर आप इस तरह की एनर्जीज में आ जाते हैं, आप फील करेंगे अपनी इनर स्ट्रेंथ, इनर पावर को, आपकी इनर मास्कुलिन एनर्जी आपको पूरी तरह से सपोर्टिव वे में हेल्प कर रही है यहाँ पे। अगर कुछ फेमिनाइंस वेटिंग एनर्जी में आ रही हैं सडनली कि मास्कुलिन्स की तरफ से कोई एक्शन नहीं है, हम बहुत हार्डवर्क कर रहे हैं, ये आपके अंदर का कुछ पुराना ऑब्सेशन भी हो सकता है जो रिलीज हो थ्रू पर्जिंग। तो सडनली अगर आप चेजिंग एनर्जी में, ऑब्सेशन की एनर्जी में आ रहे हो, आपकी फेमिनिन साइड से नेगेटिविटी जो भी सप्रेस्ड है कहीं ना कहीं वो एनर्जी वो रिलीज हो रही है और ये परमानेंट रिलीजिंग चल रही है यहाँ पर। इसके बाद आप अपनी सोल का एक न्यू वर्जन देखेंगे जिसके अंदर मोर पावर, मोर स्ट्रेंथ के साथ आप फिर से खड़े होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं फ्यूचर में। तो ये जो आपके अंदर बैलेंस को मेंटेन किया जाएगा, जिससे आप अपनी लाइफ में जो पैशन खो चुके हैं, क्योंकि आप सडनली क्या हो रहा है, फेमिनाइन बहुत ज़्यादा डिटैचमेंट में जा रही है, उनको लाइफ में फिर से वही पैशन नहीं दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं आपका यहाँ पर डीप हीलिंग चल रही है, आपके नेगेटिव इमोशंस यहाँ से रिलीज हो रहे हैं, सेक्रल चक्रा से आपकी लॉट ऑफ पर्जिंग हो रही है, तो आपका सेक्रल चक्रा हील हो रहा है, ठीक है।
सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग चल रही है, पुराने सी पुरानी चीज़ें आपको ड्रीम्स के थ्रू रिलीज़ हो सकती हैं। तो don't worry, यहाँ पर आपको घबराना नहीं है। ये आपकी पेशेंस का, आपके सब्र का टेस्ट लिया जा रहा है। अपना फेथ बिल्कुल स्ट्रॉन्ग रखना है डिवाइन पर। जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपका ट्रस्ट होगा, उतना ही स्ट्रांगली आप फिर से खुद को उठ, उठाकर फिर से खड़ा करेंगे। डिवाइन आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। यहाँ पर Shivshakti हमेशा आपको सपोर्ट करते हैं। और यहाँ पर आपकी थर्ड आई का जो मुझे दिखाई दे रहा है, अपग्रेडेशन चल रहा है, उसका रीज़न और इसके बाद जो आपको blessings of knowledge, deep knowledge जिसे हम कहते हैं कि नॉलेज आप वेट कर रहे थे, कुछ ऐसी चीज़ें ऑटोमेटिकली थॉट्स के थ्रू आपके माइंड में आप फील करेंगे जो आपको लगेगा कि ये कुछ थॉट्स बहुत ही डिवाइनली गाइडेड है। तो स्ट्रॉन्ग डाउनलोड्स भी आपको इस टाइम पे हो सकते हैं। डीप नॉलेज एंड यहाँ पर जितनी भी आपने प्रेयर्स की है वो पूरी तरह से डिवाइन सुन रहे हैं और टाइम आने पर उसका रिजल्ट भी आपको मिलेगा। और यहाँ पर इस जो हमारे जिसे हम बोलेंगे हमारा मकर संक्रांति के बाद का समय है, यहाँ पर जस्टिस की एनर्जी बहुत स्ट्रांगली वर्क करेगी। देखिए शनिदेव का साल है एंड यहाँ पर स्ट्रॉन्ग जस्टिस की एनर्जी मुझे रिसीव हो रही है क्योंकि जितनी मेहनत आपने की है ना, इस साल आपको डेफिनेटली मिलेगी। और मोस्ट प्रोबेबली आने वाले मंथ में बहुत से लोगों को उनकी जितनी भी मेहनत का फल है उनको मिलने वाला है। अगर आप जो भी आप डिज़र्व करते हैं, यूनियन आप डिज़र्व करते हैं, आप के अंदर पूरी तरह से आप यूनाइटेड है अपनी सोल से, हायर सेल्फ से, देन आपके साथ वो जस्टिस इस मंथ आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डिवाइन आपको ज़रूर से वो देंगे यहाँ पर जो आप डिज़र्व कर रहे हैं। बहुत से लोगों का यूनियन भी यहाँ पर आने वाले टाइम में दिखाई दे रहा है with full of emotional stability, क्योंकि यहाँ पर बहुत से लोगों का मुझे यूनियन आने वाले टाइम में दिखाई दे रहा है। और अगर हम मैस्कुलिन एनर्जी की बात करें तो जैसे जैसे फेमिनिन एनर्जी अपग्रेड हो रही है, मैस्कुलिन्स के भी थर्ड आई चक्रा की क्लेंजिंग हो रही है, क्लैरिटी मिल रही है। यहाँ पर धर्म और कर्म दोनों तरफ बैलेंस मेंटेन करते हुए दिखाई दे रहे हैं मैस्कुलिन्स। जितने भी ट्रिगर्स मिले, इमोशंस, इन सभी चीज़ों से अब ऊपर उठ के दोनों साइड्स को बैलेंस कर रहे हैं, अपनी फेमिनिन एंड मैस्कुलिन साइड दोनों तरफ बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं और पूरी तरह होपफुल है। अवेकनिंग के ऐसे प्रोसेस में है जहाँ पर वो अपने इनर लाइट से कनेक्ट कर पा रहे हैं, अपने इमोशंस को एक्सेप्ट कर रहे हैं एंड एक्शन मोड में जिसे हम कहेंगे मैस्कुलिन एनर्जी आने वाली है।
स्ट्रॉन्ग एक्शंस होंगे यहाँ पर मास्कुलिन्स की तरफ से, क्योंकि पूरी तरह से एक्शन मोड में है और with the throat chakra activation powerful आपका जो थ्रोट मैस्कुलिन एनर्जी का थ्रोट चक्रा होगा ना, वो मोर पावरफुल एक्टिवेशन के साथ आप फील करेंगे, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुली एक्सप्रेस कर पाएंगे। जो मैस्कुलिन बहुत ज़्यादा रिजिड या एक्सप्रेस नहीं कर पाते थे अपने इमोशंस को, फीलिंग्स को, अब देखेंगे आपकी आने वाले टाइम में उनका थ्रॉट सेंटर है, जो थ्रॉट चक्रा सेंटर है, मोर अपग्रेडेशन के साथ वो आपके साथ कनेक्ट कर रहे हैं, एक्सप्रेसिव हो रहे हैं। क्लैरिटी आपको, लॉट ऑफ क्लैरिटी आपको मिलने वाली है मैस्कुलिन साइड से। और उनकी ईगो यहाँ पर पूरी तरह से अब सेल्फ रिस्पेक्ट और एक रिस्पेक्ट की एनर्जी में आ रही है। अपने फेमिनिन्स को रिस्पेक्ट दे रहे हैं, उनको एक्चुअल में अपनी इनर फेमिनिन की रिस्पेक्ट करना वो सीख रहे हैं। तो ये बहुत ही एक ब्यूटीफुल एनर्जी मुझे रिसीव हो रही है मैस्कुलिन्स की तरफ से भी। और कुछ स्पिरिचुअल वर्क भी यहाँ पर मैस्कुलिन्स करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है कुछ एनजीओज में वर्क करें या कोई सोल पर्पस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ हो सकता है किसी तरह का पार्टनरशिप में कुछ नया ऐसा करने का जो समाज कल्याण के लिए, ऐसा भी कुछ काम मैस्कुलिन्स करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि उनकी इनर फेमिनिन एनर्जी पूरी तरह से उनको सपोर्ट कर रही है। इसीलिए कंपैशन की एनर्जी आ रही है, सर्व करने की एनर्जी, सर्व करने की फीलिंग्स उनके अंदर आ रही हैं। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ रिसीव हो रही हैं इस शिफ्ट से। तो लॉट ऑफ क्लैरिटी के साथ मास्कुलिन्स जो है आपसे कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको भी कोशिश करनी चाहिए कि आप सिर्फ सुने, अभी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना करें, ठीक है। तो आई होप एनर्जीज आपसे रेजोनेट करेंगी एंड कमेंट्स में ज़रूर बताएं गाइस। अगर एनर्जीज अपडेट में डिले हो जाता है तो थोड़ा सा प्लीज़ पेशेंस रखा करें, बिकॉज़ थोड़ा हेल्थ इश्यूज़ की वजह से मैं भी आपको बहुत जल्दी जल्दी अपडेट नहीं दे पा रही हूँ, because I am also in the process of upgradation, है ना। धीरे धीरे हमें और ज़्यादा अपने आप को अपग्रेड करना है। तो हेल्थ इश्यूज़ तो नॉर्मल है, इस जर्नी पर चलते रहते हैं, बट थोड़ा सा पेशेंस एंड आपका प्यार और सपोर्ट से बहुत जल्द मैं हील कर पाती हूँ खुद को भी और आप लोगों के लिए भी ब्लेसिंग्स, और आने वाला टाइम आपके लिए बहुत सारी ब्लेसिंग्स लेकर आए, ठीक है। Thank you so much. Energies जिनसे भी रेजोनेट करें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much. God bless you all. Love you all. जय श्री महाकाल।